नमस्कार, फल्मी बीट मैं आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ क्रतिका कलंक फल्म 17 एप्रिल यानि की आज रिलीज होने जा रही है करन जोहर की मल्टी स्टारर फल्म का दर्शुकों को बेसबरी से इंतिसार था फल्म रिलीज से पहले इसकी जबरदास्त स्क्रीनिंग हुई जिसमें आल्या भट, वरुन्धवन, सवनाक्षी सन्हा, आदिते रोय कपूर, माधुरी देख्षित, करन जोहर और अमिता बच्चन की बेटी, करन जोहर की दोस्त, श्वेता बच्चन भी पहुँची स्क्रीनिंग में पहुँचे सितारों ने कलंग को सुपर हिट बताया, नूर आल्या भट और जफर वरुन्धवन की प्रेम कहानी पर आधारित है कलंग, जो की एक पीरियेड ड्रामा फल्म है, कलंग का डारेक्शन अभिशेक वर्मन ने किया है, फिल्म के डायलॉग और ल लेकिन उनकी ये महबत हिंदू-मुसलिम दिवार तले दफन होकर रह जाती है, इसे बीच रूप देव चौदरी यानि के अधितरोय कपूर से शादी करने का फैसला लेती है, देव पहले से ही शादी शुदा होते हैं, लव ट्राइंगल प्रेम कहानी तले बनी फिल्म कलं है, तो ऐसे में मेकर्स को फिल्म की कमाई से काफी उम्मीदे है, कलंका ट्रेलर और गार ने फिल्म रिलीस से पहले ही सुपर हिट हो चुके हैं, आले भट, वरुन्धवन, संजदा सुनाक्षि सना, आधितरोय कपूर और माधुर दिक्षित के अलावा कलंक में कुनाल खेम यानिकी एक दवाइफ के रोल को प्ले कर रही है, वही संजदत बलराच चौधरी की भूमिका में दिखाई देंगे, कलंक पहले दिन 18 से 20 करोड की कमाई कर सकती है, फिल्म समिक्षि को ने ऐसे कयास लगाए हैं, वही पहले हफते में कलंक के 100 करोड का आकड़ा पार करने की पूरी उमीद हैं, मतादे कि फिल्म शुकरवार को नहीं, बलकि महाविल जनती के मौके पर बुद्वार को रिलीज हो रही है, ऐसे में फिल्म को लंबा वीकेंड मिलेगा, जिसका फायदा कलंक के कलेक्शन को मिल सकता है, इस वीडियो में इतना ही, लेकिन आप हमारे चान प्राइब करना ना भूलेगा